नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रोहित। इस वीडियो में मैं आपके साथ 8th class की Science डिस्कस करूंगा, जो कि सेकंड चैप्टर है microorganism. Microorganism हमारे क्या होते हैं? सूक्ष्म जीव होते हैं। हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि ये हमारे लिए कैसे लाभदायक हैं और कैसे हमारे लिए दुश्मन हैं, तो उसी के बारे में हम लोग यहाँ पे विस्तार से बात करेंगे। जैसा कि मैंने microorganism के बारे में बताया था कि ये बहुत ही छोटे-छोटे जीव होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, जो हमें नग्न नंगी आंखों से दिखाई नहीं देते हैं। इनको देखने के लिए हम, हमको माइक्रोस्कोप की आवश्यकता पड़ती है। अभी यहाँ पे मैंने बताया था पिछले लेक्चर में कि बैक्टीरिया, फंगी और प्रोटोजोआ जो है, एल्गी, ये मुख्यतः microorganism है। बैक्टीरिया, फंगी, प्रोटोजोआ, एल्गी, ये चार जो हैं microorganism के ग्रुप से बिलोंग करते हैं। वायरस भी माइक्रोस्कोपी होते हैं, परंतु ये बैक्टीरिया, फंगी और प्रोटोजे-, प्रोटोजोआ, एल्गी ये हमारे बॉडी के अंदर भी पाई जा सकती हैं और बॉडी के बाहर भी। और वायरस जो है ये हमारे सेल में पाया जाता है। आशा करता हूँ ये समझ में आ गया होगा कि वायरस का क्या डिफरेंस है। वायरस जो हमारे पाया जाता है वो हमारे सेल में पाया जाता है, बॉडी के अंदर ही पाया जाएगा, बाहर, बाहर नहीं। यही इसमें फ़र्क है। अब यहाँ पे कुछ वायरस और बैक्टीरिया की इमेजेस दी हुई थी। और यहाँ पे दिखाया, बताया गया था कि हमारे लिए किस प्रकार ये लाभदायक हैं। पहले तो यहाँ पे बताया गया था कि कहाँ पे लाइव करते हैं ये, मैंने बताया था कहीं पे भी लाइव कर सकते हैं ये microorganism. सिंगल सेल भी हो सकते हैं और मल्टी सेल भी हो सकते हैं और ये कहीं पे भी रह सकते हैं। अब यहाँ पे जो है हमारे लिए किस प्रकार ये लाभदायक हैं, जैसे कि बेकरी में इसका इस्तेमाल होता है केक बनाने के लिए, और जो है दूध से जो दही बनता है वो लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया की वजह से बनता है, और जो हमारा है ईस्ट की वजह से जो है वो शुगर केन से अल्कोहल बनता है। यही इसमें। और कुछ बैक्टीरिया हमारी सॉइल फर्टिलिटी को भी इंक्रीज़ करते हैं, वो कि एनवायरनमेंट से नाइट्रोजन लेते हैं और मिट्टी में बैक्टीरिया रहते हैं वो फिक्स कर देते हैं नाइट्रोजन, तो इस प्रकार हमारा प्लांट जो है वो न्यूट्रिशन लेता है। और यहीं पे ये बताया गया है कि जो लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया है वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि दूध से दही, जो दही बनता है वो लैक्टोबैसिलस की वजह से ही बनता है।
यहाँ पे फर्मेंटेशन का बताया था कि जो शुगर है अल्कोहल में बदल जाती है, उसी को फर्मेंटेशन कहते हैं। लुइस पास्चर ने ये डिस्कवर किया था अठारह सौ सत्तावन में, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ईस्ट का भी आपको यूज़ पता लग गया होगा, ईस्ट ही जो है वो शुगर केन को अल्कोहल में बदलता है। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि मेडिकल यूज़, ये इतना सब कुछ मैंने पिछली वीडियो में बताया था। मेडिकल यूज़ अब क्या है हमारा, इसमें हम लोग चर्चा चर्चा करेंगे विस्तार से। जो मेडिकल यूज़ रहता है हमारा, हमें आपने जब हम आपको कोई बुखार या जुकाम होता है तो आप लोग डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो क्या करते हैं, आपको कुछ कैप्सूल या टैबलेट दे देते हैं। वो हमारे शरीर में क्या करती हैं, एंटीबॉडी एंटीबॉडीज़ बनाती हैं। इन्हीं को हम लोग मेडिसिन को क्या कहते हैं, एंटीबायोटिक्स कहते हैं। एंटीबायोटिक्स को आप इस प्रकार समझिए कि जो हमारे शरीर में कोई वायरस बैक्टीरिया अंदर गया है, उनसे लड़ने के लिए एक सेना या सिपाही जैसा होता है जो कि उनसे लड़ता रहता है बैक्टीरिया और वायरस से, उसी को हम लोग एंटीबॉडीज़ कहते हैं या एंटीबायोटिक्स जो टैबलेट दी जाती हैं उनको कहते हैं। ये कुछ एंटीबॉडीज़ की एंटीबायोटिक्स के उदाहरण हैं जो यहाँ पे दी गई हैं। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने उन्नीस सौ उनतीस में क्या किया था, पेनिसिलिन की खोज की थी। पेनिसिलिन क्या करता है कि हमारा microorganism को ग्रो नहीं करने देता है, यही इस पैराग्राफ में बताया गया है। अब आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि बैक्टीरिया ये जो एंटीबायोटिक्स बनती हैं हमारी, वो फंगी और बैक्टीरिया से बनती हैं। ये बताया गया इस पैराग्राफ में कि जो हमारा एंटीबायोटिक है इसको हमको बहुत ही अच्छे क्वालिफाइड डॉक्टर से सलाह से लेना चाहिए, नहीं तो ऐसा ना हो कि आप लोग एंटीबायोटिक बायोटिक ज़्यादा मात्रा में ले लें तो वो फिर बॉडी जो है रेजिस्ट कर जाती है। जैसे मान लीजिए आप आपने सौ एम जी की गोली ली है तो सौ की ही लेनी चाहिए, पाँच सौ की ले ले लोगे तो जो बॉडी है हमारी रजिस्ट कर जाएगी। उसके बाद आपको सौ एम जी की एंटीबायोटिक से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, फिर आपको उसका जो अल्टरनेट है वो पाँच सौ एम जी ही लेना पड़ेगा। तो इसलिए हमको डॉक्टर की सलाह से ही जो है मेडिसिन लेनी चाहिए। अब ये वैक्सीन क्या होती है, बैक्टीरिया और प्रोटोजोआ इन सब के लिए होती है एंटीबायोटिक, लेकिन जो वायरस के लिए होता है वो होता है वैक्सीन होती है, क्योंकि जो एंटीबायोटिक है वो इसके लिए वैक्सीन के लिए एंटीबायोटिक है जो हमारे वो वायरस के लिए काम नहीं करती, तो वैक्सीन जो है वो वायरस के लिए मुख्यतः होती है जो कि एंटो एंटीबॉडीज़ बनाती है।
ये यही हमारा क्या करता है, जो उसको माइक्रो जो वायरस रहता है उसको वैक्सीन वैक्सीन की सहायता से ही मारा जाता है। अब ये हैं एडवर्ड जेनर, इन्होंने स्मॉल पॉक्स की सतारह सौ अट्ठानवे में वैक्सीन डेवलप की थी। स्मॉल पॉक्स वायरस की वजह से होता है, जो छोटे छोटे बच्चों में पहले पाया जाता था। आपने देखा होगा कि पहले टीवी और न्यूज़पेपर का काफ़ी ऐड आता था पोलियो का। पोलियो भी जो है हमारा, जब आप लोग छोटे थे तो पोलियो की ऐड टीवी पे खूब आती थी। वो पोलियो वायरस की वजह से होती थी, तो वो पोलियो का हमारा टीका लगाया जाता था। वैक्सीन जो है वो टीके के इंजेक्शन के फॉर्म में ही लगती है। जब हम लोग छोटे थे तो इंजेक्शन आपको दिया जाता था। ये सरकारी हॉस्पिटल में अभी भी मिलता है। पोलियो की दवाई पिलाई जाती है और और स्मॉल पॉक्स का वैक्सीन जो है लगाया जाता है। और भी वैक्सीन लगाई जाती हैं, जैसे टीबी की, इन सब की वैक्सीन लगाई जाती हैं। अब ये फर्टिलिटी को इंक्रीज़ करते हैं। कुछ बैक्टीरिया हमारे लिए फर्टिलिटी, सॉइल फर्टिलिटी, सॉइल का जो है मिट्टी का उपजाऊपन उसको बनाए रखते हैं। वो क्या करते हैं, एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन लेते हैं और उसको फिक्स कर देते हैं हमारी सॉइल के लिए, क्योंकि जो नाइट्रोजन है वो मिट्टी के लिए उपजाऊ, मिट्टी के उपजाऊपन के लिए बहुत ज़रूरी है। एन पी के जो है मिट्टी में होना चाहिए, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। तो नाइट्रोजन कहाँ से हमको मिल जाता है? एटमॉस्फेयर से। हम डायरेक्ट पौधे जो है डायरेक्ट नहीं लेते हैं, वो जो इनमें मिट्टी में माइक्रोब्स रहते हैं वो उनको ग्रहण करके तब प्लांट को ग्रो कराने में सहायता करते हैं। ये नाइट्रोजन फिक्सिंग कायना बैक्टीरिया है, ब्लू ग्रीन एल्गी है। अब ये क्लीन जो हमारे हमारे जो हैं ये microorganisms हमारे एनवायरनमेंट को भी क्लीन करने में सहायता करते हैं। जैसे वेजिटेबल के या फ्रूट के जो हमारे छिलके हैं, ये हम लोग क्या करते हैं, एक गड्ढे में डंप कर देते हैं, तो ये कुछ दिन, कुछ देर के बाद या कुछ दिन के बाद आप लोग क्या देखते हैं, ये मैनुअर में खाद में बदल जाता है। वही खाद ले जाकर हमारा एक तो ये जो है वो एक काम आ गया, मैनुअर बन गया, और जो है नहीं तो हम इसको जो हमारा छिलका रहता है फल का और सब्जी का, इसको कहीं उस तरह नहीं फेंकना चाहिए। ये ले जाके एक गड्ढे में इकट्ठा करके ये इसी इसी से हमारा मैनुअर बन जाता है। तो ये एनवायरनमेंट को क्लीन करते हैं।
तो यही यहाँ पे बताया गया है कि इन्होंने क्या किया है कि एक से एक एक्सपेरिमेंट किया है कि दो इन्होंने पॉट लिए हैं, एक में जो है छिलके, सब्जियों के छिलके और फलों के छिलके जो यानी डिग्रेडेबल हैं उनको डाल दिया गया है एक बॉक्स, एक पॉट में, और दूसरे पॉट में पॉलीथीन वगैरह डाल दी गई है। तो कोई कुछ समय के बाद क्या होगा कि जो पॉट ए में जिसमें हम लोग सब्जियों के छिलके छिल डाले थे वो जो है डिकम्पोज हो जाएगा, और जो इसमें प्लास्टिक डाला था वो है वो डिकम्पोज नहीं होगा। तो यही इसमें एक्सपेरिमेंट में इन्होंने किया है कि जो है जो डिकम्पोज हो जाएगा वो प्लांट ग्रो कर जाएगा, और जो पॉट बी है उसमें प्लास्टिक रहेगा वो मुरझा जाएगा। यही इसमें किया गया है। अब हमारे लिए microorganism हार्मफुल कैसे हैं, और ये हमारे सा, साथ साथ जानी जानवरों और पौधों को भी नुकसान पहुंचाते हैं। जब ये हमें नुकसान पहुंचा पहुंचाते हैं तो इनको पैथोजन पैथोजन कहा जाता है। microorganism से ह्यूमन में कौन कौन सी डिजीज़ होती हैं, जैसे यहाँ पे खा हम खाते हैं उनके साथ भी डिजीज़ हो सकती है, और जिसको एक बीमारी हुई है direct person to person contact हो उससे भी डिजीज़ हो जाती है। उसको क्या कहते हैं, कम्युनिकेबल डिसीज़ कहते हैं। यहाँ पे जैसे ये दिखाया गया है, जैसे किसी को कोल्ड हुआ है तो वो ला हज़ारों की संख्या में जब वो छींक छींकता है तो स्नीज करता है तो हज़ारों की संख्या में एयर में वायरस रहते हैं। अगर वहीं पे स्वस्थ व्यक्ति नज़दीक रहेगा तो उसको भी वो बीमारी हो जाएगी, और जो है ब्रीथिंग के समय ये हो सकता है, या छींकते समय दूसरे व्यक्ति के सामने आप छींकते हो तो जो आपको बीमारी है वो दूसरे वाले व्यक्ति को भी हो जाएगी। इसको हम लोग कम्युनिकेबल डिसीज़ कहते हैं। तो इसलिए हमें कहा जाता है कि जब आपको जुकाम रहता है तो आप लोग रुमाल रखकर तब खांसिए और छींकिए, ताकि दूसरा पर्सन जो है इन्फेक्ट ना हो सके। अब यहाँ ये कुछ जानवर हैं, इंसेक्ट और एनिमल हैं जो कि कैरियर रहते हैं, जैसे कि मक्खी रहती है, ये कॉमनली रहती है, कॉमनली रहती है हमारे यहाँ, जो कि कैरियर का काम करती है। जैसे कि ये एक्स एनिमल एक्सक्रीटा यानी कि डंग वगैरह पे बैठकर और वहाँ से उड़कर अपने जो अपने साथ जो है एक्सक्रीटा उसको साथ चिपका लेती है और उसके बाद हमारे खाने पर आकर बैठ जाती है, तो ये ट्रांसफ़र कर देती है, वो कंटामिनेटेड फूड हो जाता है। उसके बाद हम उसको जब खाएंगे तो बीमार हो जाएंगे।
अब यहाँ पे कुछ मच्छर हैं, ये भी जो है हमारे कैरियर रहते हैं। जैसे ये ये मच्छर हैं हमारे एनफिलीस मॉस्किटो और जो है मलेरिया एडिस मॉस्किटो, ये भी डेंगू वायरस मतलब स्प्रेड कराने में सहायता करते हैं। ये मच्छर के मतलब डेंगू के लिए मुख्यतः होती है, डेंगू फैलाने में ये सहायता करती है। तो इन इन, इनसे हमको बच के रहना चाहिए। और हमारे बताया गया है कि आसपास जो है वो कूलर में, टायर में और फ्लावर पॉट में पानी इकट्ठा नहीं होने देना चाहिए। उसको इकट्ठा है कूलर में तो उसको समय समय से चेंज करना चाहिए। आगे यहाँ पे कुछ बैक्टीरिया और इससे कैसे हम लोग बैक्टीरिया दिया गया है और कैसे कौन सी बीमारी होती है और ट्रांसमिशन का मोड क्या है और क्या क्या हम लोग इनसे प्रिवेंट कर सकते हैं, ये इसमें बताया गया है। जैसे टीबी है वो बैक्टीरिया से होता है और मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है, एयर से फैलता है यानी कि हवा में। और हमको क्या करना चाहिए कि आइसोलेशन में रहना। आइसोलेशन का मतलब होता है कि एक कमरे में आपको रहना चाहिए जब तक आप ठीक ना हो जाएं। आपको दूसरों से मेल व्यवहार ख़त्म कर देना चाहिए तब तक ये आपको बीमारी ठीक ना हो जाए। इसी तरह कॉलरा टाइफाइड है वो बैक्टीरिया से होता है। ये आप लोग अच्छे से डिस्कस याद करके रखिएगा। और जो है कुछ हैं हम लोग इनसे मैथे मतलब डिसीज़ कॉजिंग एनिमल, कुछ डिसीज़ कुछ microorganism जो हैं वो एनिमल में और प्लांटों में भी डिजीज़ करते हैं, डिजीज़ कर देते हैं। जैसे रॉबर्ट कोच ने 1876 में बैसिलस एंथ्रेसिस जो है इसकी एक बैक्टीरिया बना दवाई बनाई थी जो कि एंथ्रेक्स डिजीज़ को कॉज करती थी। रॉबर्ट कोच ने 1876 में एक ये बैक्टीरिया की खोज की थी जो कि एंथ्रेक्स करता था, वैक्सीन नहीं बनाई थी। तो वो एंथ्रेक्स जो है वो एनिमल में होता है, वो उनके मुंह और पाँव को इफ़ेक्ट करता है। अब ये प्लांट में कौन कौन सी बीमारियां होती हैं इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।